फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष और त्रयोदशी वार शुक्रवार और 8 तारीख को हमारे भारतवर्ष में ही नहीं परंतु सकल विश्व के अंदर जो है ये महाशिवरात्रि का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन हमें शिव जी का व्रत रखना चाहिए। पूरे परिवार को शिव जी का, हिंदुओं का कर्तव्य, परम कर्तव्य है। हमारे इष्ट, हमारे महादेव जो है शिव जी है, इनका व्रत रखना चाहिए। इस दिन पूजन करना चाहिए। क्या करना चाहिए? पूजन। शिव जी को गंध है, पुष्प है, धूप है, दीप है, नैवेद्य चढ़ाना चाहिए। ये देखो, शिव जी को सबसे बड़ी अच्छी चीज है वो शिव जी को पसंद है, ये सफेद अर्क है, इसके फूल हैं, ये इन फूलों की माला बना करके शिव जी को जो पहनाना चाहिए तो आपको शीघ्र ही सिद्धि प्राप्त होगी, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। इस शिव जी के ऊपर जो है धतूरा आता है, जिस वो डोडे आते हैं, वो भी चढ़ाना चाहिए। शिव जी के ऊपर बिल्व पत्र, कौन से पत्र? बिल्व पत्र वृक्ष बहुत पसंद है शिव जी को, जो ऊपर चढ़ाना चाहिए। और ये शिव जी के अंदर बिल्व फल होता है, बिल्व वृक्ष होता है, उसके अंदर बिल्व फल लगते हैं इतने अच्छे, जिसे भगवान को चढ़ाना चाहिए। शिव प्रसन्न हो जाते, बड़े प्रसन्न हो जाते। जब शिव बड़े प्रसन्न हो जाते हैं तो आपको अनेक प्रकार की सिद्धियां, आपके घर में धन धान्य और समर्पित दूध। शिव जी को क्या करना चाहिए? भले असामाजिक तत्व कुछ भी कहे तो भी आपको जो है इस महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव को जो है दूध अभिषेक तो करना ही चाहिए। पंचामृत का तो है ही। भगवान शिव जी को स्नान कराते हैं, शुद्ध जल से स्नान करते हैं, शक्कर, दूध, शहद, घी, इधर इनको पंचामृत कहते हैं, पंचामृत स्नान कर। लेकिन दूध को तो अवश्य ही जो है भगवान को स्नान कराना चाहिए और गंगा जल से स्नान करना चाहिए। भगवान शंकर को जो है वस्त्राभूषण हमेशा पूजा करो शिवरात्रि के दिन, तो महाशक्ति साथ में पार्वती का भी जब फिर मिलता है। पार्वती और भगवान शिव दोनों की आराधना करनी चाहिए, दोनों का पूजन करना चाहिए, व्रत रखना चाहिए, दोनों को नए कपड़े पहनाने चाहिए, नए आभूषण भेंट करना चाहिए, आरती करना चाहिए। तो इस प्रकार से कहते हैं कि विंदेश्वरी संहिता में, रुद्र संहिता में, कोटि रुद्र संहिता में महाशिवरात्रि का वर्णन है। महाशिवरात्रि का मतलब है शिव की रात्रि। वैसे तो 3 रात्रियां होती है, मोहरात्रि, सिद्ध रात्रि और काल रात्रि। लेकिन ग्रंथों भगवान शिव जो है समस्त वेदों के अधिष्ठाता है, भगवान शिव समस्त तंत्रों के अधिष्ठाता है, इसलिए सबसे पहले ये शिवरात्रि, इसीलिए शिवरात्रि का बड़ा महत्व है। और शिवरात्रि के दिन हमारे पूरे ब्रह्मांड में, विश्व में तो क्या पूरे ब्रह्मांड में सब देवता भी जो है मिल करके, सुर नर किन्नर यक्ष गंधर्व सब मिल करके जो भगवान शिव की आराधना करते हैं, वंदना करते हैं। अभी बहुत चार समय है पूजा का, एक ब्रह्ममुहूर्त, एक जो है प्रातःकाल, और एक मध्यान्ह, और एक अर्धरात, सायंकाल अर्धरात। इन चारों में योगेश्वर तो लोग क्या करते हैं, योगी तो सब काम छोड़ देते हैं और इन चारों काल में ही भगवान शिव की आराधना करते हैं, मंत्र पढ़ते हैं, तंत्र पढ़ते हैं, ऐसे जो है ये मुद्रिका रखते हैं और सीधे बैठ जाना चाहिए, कमर बिल्कुल सीधी, पीठ की हड्डी सीधी, ये इधर उधर हिले नहीं, आंखें बंद और मंत्र पढ़ता रहना चाहिए। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धना मृत्योर्मुक्षीयमामृतातः। यह शिव जी का परम मंत्र है भाई, महामृत्युंजय मंत्र है। इस मंत्र से सब सिद्धियां मिलती है, आपको अष्ट सिद्धि नवनिधि प्राप्त हो जाती है और अमर हो जाता है, 100 वर्ष तक जीवित रहता है। वो मनुष्य की समस्त कामनाएं जो इच्छा करता है कि होना चाहिए, इस मंत्र के सिद्ध होने से सब सिद्ध हो जाते हैं। इसका जो है पहले बीज मंत्र ओम जो है, पहले बीज मंत्र बोलना चाहिए और फिर ये मंत्र बोलना चाहिए, फिर इसका विलोम। देखो एक सेकंड के लिए बोल देता हूँ। ओम जो त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिम वर्धनम उर्वारुकमिव बंधना मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स जो ओम, ये पूरा मंत्र हो गया। तो देखो ये मंत्र जो है, आपको जब मंत्र पढ़ोगे तो अनेक प्रकार शिव तो आपके ऊपर, और माँ पार्वती, माँ अम्बा भी, माँ जोगमाया भी, माँ कुंडली भी, माँ ये सब प्रसन्न हो जाए। अरे शिवरात्रि के कोई पति पत्नी अपने पति से मिलती है, वो कितना आह्लादित होती, कितनी प्रपंचित होती, कितनी रोमांचित होती। तो शिवरात्रि के साधना करते हैं साधक उपासक, तो फिर कुंडली जागरण भी तो होता है ना। माँ शक्ति मूलाधार से प्रारंभ होकर के षट चक्रों का भेदन करती हुई यहाँ कैलाश पर्वत है, ब्रह्मरंध्र को कैलाश पर्वत कहते हैं। कैलाश पर्वत के ऊपर जो भगवान शिव का वास वहां पहुंचती है और भगवान शिव से मिलती है तो कितना आनंद प्राप्त होता है, परमानंद प्राप्त हो जाए, वह आनंद के समुद्र में गोते लगाने लग जाता है। इसलिए साधकों, आप उस दिन शिवरात्रि, महाशिवरात्रि के दिन जो है शिव जी की आराधना करो, उपासना करो, आपको अमृत फल प्राप्त होगा।
जो अमृत फल प्राप्त हो जाएगा तो आपको क्या फिर क्या चलना, अष्ट सिद्धियां नव निधियां आपको प्राप्त हो जाएगी। इसलिए आप परम हिंदुओं का कर्तव्य है, चाहे कुछ भी हो, सब काम छोड़ करके आप इस दिन उपासना करो और रात्रि भर जप करो। देखो 1008 बार मंत्र बोलो, कितनी बार, और चारों काल में, कौन से काल में? ब्रह्ममुहूर्त, सुबह, मध्यान्ह, रात्रि और सायंकाल, ये चारों काल में 1800 बार ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, या ओम जोश है, ओम जोश है, या त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिम वर्धनम उर्वारुकमिव बंधना मृत्योर्मुक्षीमामृता, तो आपको परम सिद्धि। ये शास्त्रों में लिखा हुआ, किसमें लिखा? शास्त्रों में लिखा हुआ है ये। और ये जो अभी जो शिवरात्रि का पर्व आ रहा, बहुत ही श्रेष्ठ जो है मुहूर्त है। इसमें सूर्य, शनि और बुध की युक्ति है, संबंध है, और सर्वश्रेष्ठ कितने सालों से ये मुहूर्त आ रहा है। इसलिए आप इस दिन उपासना करना, आप भगवान शिव की पूजन करना, आराधना करना, हर तरह से शिव जी को ये चीजें मैंने बताई है। ये इसकी माला तो जरूर, ये पुष्प है, ये बड़े दुर्लभ पुष्प है, सफेद अर्क, इसको क्या कहते हैं? सफेद अर्क कहते हैं। ये इसके फूल है, इन फूलों की माला बनाना, और माला तो अवश्य ही भगवान शंकर को चढ़ाना, दुग्धाभिषेक करना, भगवान शिव और महाशक्ति कुंडली की आपके ऊपर कृपा हो जाएगी, आपको अष्ट सिद्धि और नव सिद्धि प्राप्त होगी।